नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत एक बार फिर से आपके अपनी यूटूब चैनल पर दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए CET से जुड़ी महतपुन जाने का रहे हैं रोस्तों या तो आप सभी को पता लग चुगा है कि आपका CET का परिणाम NTA के द्वारा जारी कर दिया है लेकिन आप इस परिणाम में केवल अपने नमबर देख पा रहे हैं या आप क्वालिफाई हुए या नहीं हुए लेकिन NTA के द्वारा 15 दिनों के बाद विस्तरित परिणाम जारी कर दिया जाएगा और इसमें दिखाया जाएगा कि आप कुल पास विद्यारतियों में से आपकी रैंक किया है और इसके लावर सरकार के द्वारा पोर्टल खोला जा रहा है जिनें आर्तिक समाजिक अंकों का गल्त दावाव वापस ले सेकेंगे हर्याना में गुरूप C के पदों के लिए हुई CET के परिक्सा को आगामी 15 दिनों के बाद विश्तरित परिणाम जारी कर दिया जाएगा और साथ परतिक अब्यारति को उसकी रैंक बताए जाएगी कि वह कुल विद्यारतियों में से किस रैंक पर है यानि 3,53,000 अब्यारति पास हुए है और वे इन में से किस रैंक पर है यह भी आपका साइट पर दिखाया जाएगा यानि विश्तरित परिणाम आपका बताया जाएगा इसके लावा हर्यान करमचारी चायन आयोग ने अपना पोर्टल खोल दिया है और अब्यारति अपना दावा वापस ले सकेंगे जिननों ने गलती से या फिर गलत तरीके से आपके समाजिक आर्थिक मानदण के जो अंक लिये है उनका वे दावा कर सकेंगे और जिनकों गल्ती हुई है वे अपनी वापस ले सकेंगे एंटे के और से जारी परिणाम अभी तक केवल संबंदित अभ्यारतियों के अपने पंजीकरण और जनमती थी के अदार पर देख पा रहे है एंटे ने अभी तक विस्तरित परिणाम हर्यान करमचारी चेन आयोग को नहीं भेजा है लेकिन संबावना बताये जारा है कि आगामी दस दिनों के अंदर एंटे विस्तरित परिणाम आयोग को भेज देगी और इसके बाद आयोग आर्थिक समाजिक अंको के अदार का दावा करने वाले अभी विस्तरित परिणाम जारी किया जाएகा और बताया जाएगा कि आपके कुल पासवी दियार्ति雍क कैना है इसके अलावा विदवा पितरहिन को मिलेंगे अतिरीक्त अंक आर्थिक समाजिक अधार की अंकों को लेकर आयोग ने साप किया है कि विद्वा और पितरहीन अब्यारतियों को पहले की तरह से आर्थिक समाजिक अधार के अंक मिलेंगे वही जिनके घर में नोकरी नहीं है और उनमें केवल उनही को अत्रीक अंक मिलेंगे जिनकी सालाना आई एक पॉइंट असी लाग से नीचे है यानि गर में नोकरी भी नहीं है और सालाना इंकम आई आपकी एक ला억 असी हजार से कम है उनको केवल आतिरी अंक दिये जाएंगे अन्यत जिनके घर में नोकरी भी नहीं है लेकिन सालाना आई आपकी 1,80,000 से जादा है तो उनको सामाजिक आर्तिक मांदंड के जो अंक है वे नहीं दिये जाएंगे तो ये अब की बार CT में बदलाव किया गया है इसके लावा 65,000 अब्यारतियों को NTA ने प्रोविजनल परिणाम जारी किया है यानि इन अब्यारतियों को गबराने की जुरूरत नहीं है क्योंकि अभी तक इनका डाटा परिवार पैचान पत्तर से मैच नहीं कर पाया तो आयोग का कहना है कि पहले आयोग PP के माध्यम से इनका डाटा का मिलान करने का प्रियास करेगा अगर इससे भी काम नहीं चला तो अब्यारतियों को मैनुवली तरीके से बुला कर दस्तावेज की जाएगी और जाच में दस्तावेज सही पाय जाने पर प्रोविजनल सबद को हटा दिया जाएगा ऐसा बोपाल सिंख अधरी के द्वारा कहा गया है तो दोस्तो यह थी आपकी सीटी से जूड़ी मैत्तपुन जानकाने है जाल के लिए दोस्तो आज के लिए इतना फी वीडियो अच्छी लेगा तो लाइक कीजिए कोमेंट कीजिए सेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए माजी साइंस को वीडियो देखने के लिए आप सबी लोगों का धन्यवाद